हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? होपफुली आप सभी अच्छे होंगे। मैं भी बहुत बढ़िया हूं। सो, आज हमारे साथ में है CMA पलक बंसल और पलक ने स्कोर करी है all India rank three old syllabus 2016 के अंदर। तो आज हम जानने वाले हैं कि पलक ने क्या स्ट्रेटेजी अपनाई थी कि ये ऑल इंडिया रैंक थ्री जैसे माइलस्टोन तक पहुंचे, क्या क्या गलतियां हैं जो आपको नहीं करनी चाहिए, क्या अच्छी चीजें इन्होंने करी और इनकी स्ट्रेटेजी क्या थी, फ्यूचर के गोल क्या है, ये सारी बातें हम जानने वाले हैं। और अगर आप भी सोचते हैं कि आप भी एक ऑल इंडिया रैंक तक पहुंचे तो ऐसी कौन सी खास प्रिपरेशन है जो आप लोगों को करनी चाहिए, वो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक देखिएगा ताकि आपको सारी जानकारी मिल पाए। तो पलक, सबसे पहले तो आपको many many congratulation.
Thank you so much sir.
तो पलक, सबसे पहले तो आप कौन सी सिटी से बिलोंग करते हैं?
Nabha Punjab से।
तो नाभा पंजाब से जो है पलक बिलोंग करते हैं। पलक, क्या आपकी सिटी में CMA करते हैं लोग?
बहुत लोग करते हैं, लाइक मेरी सिटी में तो बहुत ऑलमोस्ट जितने लोग हैं बहुत लोग कर रहे हैं।
अच्छा, सीए ज़्यादा करते हैं या CMA?
CMA ज़्यादा कर रहे हैं।
तो पलक एक ऐसी सिटी को बिलोंग करते हैं जहां CMA को ज़्यादा लोग करते हैं, क्योंकि जनरली हमको देखने को मिलता है ना कि बच्चे बोलते हैं सर हमारे यहाँ तो कोई CMA जानता ही नहीं है। तो पलक नाभा से हैं, पंजाब से, और वहाँ पर काफ़ी लोग जो ये बता रहे हैं जैसा कि CMA करते हैं, तो ये एक बहुत अच्छी बात है। तो सबसे पहले पलक, जब आपने एग्ज़ाम दिए, जब आप पढ़ते थे, जब फाइनल के एग्ज़ाम्स आपने दिए, तो क्या रैंक की एक्सपेक्टेशन थी क्या?
नहीं सर, मैंने तो एज अ पास होने के लिए कि बस गुड मार्क्स लाने हैं तो उसके लिए दिए थे, रैंक की एक्सपेक्टेशन तो नहीं थी।
अच्छा, तो आपको ऐसे कुछ लगता है कि, कि रैंक लाने में कुछ ऐसी एक्स्ट्रा मेहनत आपने करी हो, या फिर एक क्लियर विजन के साथ में आपको तो ये था कि मुझे तो बस बोथ ग्रुप पास करने हैं?
मैंने सोचा तो पहले सोचा था कि रैंक लानी है तो उसके अकॉर्डिंग प्रेपरेशन तो उसके अकॉर्डिंग की थी, like revisions, multiple time revisions भी की थी और उसके अकॉर्डिंग ही प्रिपेयर कर, कर रही थी।
ठीक है, तो जैसा कि आपने बताया कि आपने मल्टीपल टाइम रिविजन्स किया था, तो उस पर भी आएंगे। इंटरमीडिएट आपने कैसे किया था?
इंटरमीडिएट मैंने बोथ ग्रुप्स नहीं दिए थे, वन वन ग्रुप दिया था। तो उसके बाद मुझे कहा गया कि बोथ ग्रुप्स अगर देते हैं तो उसके बेनिफिट्स हैं।
बिल्कुल, तो जैसा कि आपने देखा कि पलक ने पहले इंटरमीडिएट में सिंगल ग्रुप दिया, देन बोथ ग्रुप दिया, लेकिन बोथ ग्रुप देना क्या आसान चीज है? कितना स्ट्रगल इसमें करना पड़ता है?
इसके लिए हमें स्टार्टिंग से प्रिपरेशन करनी पड़ती है, लाइक हमें स्टार्टिंग से ही अपनी क्लासेस कंप्लीट करनी है और रिविजन्स, मल्टीपल टाइम रिविजन्स करनी है, तो एक प्रेशर जो है वो थोड़ा कम हो जाता है।
आपको क्या लगता है कि एग्जाम से कितना टाइम पहले हमें क्लासेस कंप्लीट कर लेनी चाहिए एटलीस्ट?
अगर बोथ ग्रुप देने हैं तो एटलीस्ट थ्री मंथ्स।
तो थ्री मंथ्स पहले अगर आप लोग आपकी क्लासेस कंप्लीट कर लेते हैं, देन आपको मल्टीपल रिविजन्स करने हैं। तो पलक, आपने कितने टाइम रिवीजन किए थे?
मैंने कुछ सब्जेक्ट्स के थ्री टाइम्स और कुछ के फोर टाइम्स
तो थ्री टू फोर टाइम्स तक पलक ने रिवीजन करे थे। आजकल कई बच्चे सिर्फ एक बार सिलेबस कंप्लीट करने के पीछे भागते हैं। कई सारे स्टूडेंट्स मैंने देखे हैं रिकॉर्डेड लेते हैं, इवन सिक्सटी सेवेंटी परसेंट सिलेबस देखते हैं और वो एग्जाम देने चले जाते हैं, देन वो क्लियर नहीं कर पाते। तो दैट्स द रीज़न. देखिए आज इनकी ऑल इंडिया रैंक थ्री आई है, तो इन्होंने पहले सिलेबस कंप्लीट करा है, देन उसका रिवीजन करा है। सिलेबस कंप्लीट और रिवीजन के अलावा भी आपने कुछ करा क्या? आपने टेस्ट दिए थे?
टेस्ट दिए थे।
ठीक है, तो टेस्ट भी जो है पलक ने दिए थे। यही मैं आप लोगों को बार बार बोलता हूँ, जितने चाहे ऑनलाइन ऑफलाइन रिकॉर्डेड जो भी स्टूडेंट हैं, तो पलक ने वही सेम स्ट्रेटेजी अपनाई। पहले सिलेबस कंप्लीशन किया, देन उसके बाद में इन्होंने रिविजन्स किए, देन उसके बाद में जो है इन्होंने फाइनली जाकर के टेस्ट वगैरह दे करके एग्जाम में अपीयर हुए। तो ये स्ट्रेटेजी आप लोग भी अगर फॉलो करते हैं तो श्योरली मुझे लगता है कि आप रैंक तक भी पहुंच सकते हैं। हालांकि रैंक एक लक वाली बात होती है, लेकिन एटलीस्ट रैंक ना आए तो भी आप पास तो हो ही जाएंगे। मैं कहूँगा शिवम सर आपके कुछ सवाल हो।
चलिए चलिए पलक, अब पहले तो अपन बात करते हैं कि जैसे आपने CMA FINAL के एग्जाम दिए, उसके बाद क्या आपको रैंक की एक्सपेक्टेशंस थी?
एग्ज़ाम देने के बाद मुझे लग रहा था कि पास तो हो जाऊंगी, लाइक क्लियर हो जाएगा, बट रैंक की एक्सपेक्टेशन नहीं थी।
बिल्कुल, तो रैंक की एक्सपेक्टेशन तो हमको अपना हंड्रेड परसेंट देना होता है, रैंक आना ना आना वो आगे की बात है। तो अगर यहाँ पर ऑल इंडिया रैंक थ्री जैसा कि मैं ये समझ पा रहा हूँ कि इनकी आई है, तो मुझे जहाँ तक ये लगता है कि ऑल इंडिया रैंक थ्री में बच्चा लगभग ऐसा श्योर होता है कि मेरे पास इतने अच्छे नंबर आएंगे और मैं इतनी अच्छी ऑल इंडिया रैंक स्कोर कर लूँगा। तो यहाँ पर जो रैंक के लाए हैं, बहुत अच्छे से पेपर दिए इन्होंने और एक्सपेक्टेशन नहीं थी इस बात की। चलिए अब इस पर अपन बात करते हैं पलक कि आपका जैसे आपने इंटरमीडिएट के बाद अपनी फाइनल की प्रिपरेशन स्टार्ट करी, तो कितना टाइम आपने अपने फाइनल की प्रिपरेशन को दिया, मतलब क्लासेस आपने कितने टाइम तक कंप्लीट करी, फिर उसके बाद कितना टाइम आपने अपना रिवीजन्स और टेस्ट को दिया, और फिर उसके बाद आप एग्जाम में बैठे। तो फाइनल की जो प्रिपरेशन को अपन अगर सेग्रीगेट करें तो आप किस हिसाब से सेग्रीगेट करेंगे उसको?
तो मैंने अपनी जो स्टडीज़ की जो भी क्लासेस थी वो मैंने थ्री टू फोर मंथ्स के पहले कंप्लीट कर ली थी एग्ज़ाम के। एंड उसके बाद मैंने अपनी रिविजन्स जो थी वो थ्री टाइम्स तो की हैं, मिनिमम थ्री टाइम्स पर सब्जेक्ट की हैं। तो एंड उसके बाद मैंने टेस्ट भी सब दिए। एंड उसके अलावा जो है मैंने ये फोर डेज़ के लिए, मतलब लाइक फोर डेज़ में दो सब्जेक्ट्स रखे थे, एक प्रैक्टिकल एंड एक थ्योरी।
ठीक है, और आपने जो प्रिपरेशन के जो भी फाइनल की प्रिपरेशन करी वो कितने टाइम के लिए करी? तो आपने बोला कि सर एग्जाम से चार महीने पहले मैंने कोर्स कर लिया था, लेकिन कोर्स करने में कितना समय लगा आपको फाइनल का?
वन ईयर में किया था।
पूरा एक साल लगा। तो यानी कि अप्रोक्सीमेटली आपने बारह महीने की अपनी तैयारी करी है, उसके बाद आपने फोर मंथ्स की सेल्फ स्टडी और प्रिपरेशन करी है, फिर आपने अपने एग्जाम दिए।
यस।
चलिए, तो यहाँ पर आपने जब कोर्स कंप्लीट करने के बाद अपने रिवीजन्स करे तो आपने उसमें आपने बताया चार चार दिन के
शेड्यूल बनाया था।
शेड्यूल प्लान किए थे। ठीक है, तो इसका मतलब आपने देखिए कोर्स कंप्लीट किया, उसके बाद आपने मल्टीपल रिवीजन्स किए, फिर आपने टेस्ट दिए, उसके बाद आपने एग्जाम को फाइट किया।
यस।
चलिए,
जी, तो आपने देखा कि कितना ज़रूरी है एक प्रॉपर शेड्यूल के साथ में जो है पढ़ाई करना, एक प्रॉपर टाइमिंग के साथ। काफ़ी सारे बच्चे मैं देखता हूँ आजकल रश में है, पता नहीं वो इतना भाग करके कहाँ जाना चाहते हैं। प्रॉपरली आराम से प्रिपरेशन करिए, कंसेप्चुअल प्रिपरेशन करिए। वो प्रिपरेशन करने के बाद में जो है आपको देन आपके रिविजन्स करने हैं, रिविजन्स करने के बाद में जो है आपको टेस्ट देने हैं, देन आपको एग्जाम के अंदर अपीयर होना है। ये स्ट्रेटेजी आपको अपना करके चलनी है। अब पलक, मैं जानना चाहूँगा कि आपका फैमिली बैकग्राउंड कैसे रहा है? क्या आपके फैमिली में भी सी ए सी ए में रहे हैं या आप ही है?
नहीं, मेरी फैमिली में नहीं है। मेरे फादर जो है वो बिज़नेस करते हैं।
ठीक है, आपके फादर बिजनेस बैकग्राउंड से रहे हैं। आपको CMA करने का आइडिया कैसे आया?
CMA करने के लिए पहले मुझे मतलब करना तो कुछ था। पहले मैंने सीए का सुना, सीए का तो सबको पता है, बट CMA का जो स्कोप है वो आगे जाकर ज़्यादा इंक्रीज़ हो गया, तो इसलिए मैंने CMA चूज़ किया।
हम्म, ठीक है, तो CMA का स्कोप देख करके पलक ने जो है CMA चूज करा। अब पलक, मैं जानना चाहूँगा कि एक सबसे बड़ा बोथ ग्रुप का प्रेशर जो मुझे लगता है स्टूडेंट्स को रहता है, क्योंकि मेरी खुद की फाइनल में रैंक थी, लेकिन जब मैंने एग्जाम दिए थे तो मुझे पता था कि एट डेज के जो एग्जाम होते हैं ना, ये एक बहुत बड़ा प्रेशर होता है। तो ये रेगुलर जो एट डेज के एग्जाम होते हैं, आप इसमें रिवीजन कैसे किया करते थे?
रिविजन्स के लिए मेरे पास कुछ सब्जेक्ट के नोट्स थे, लाइक चार्ट्स थे, और उससे रिवीजन की थी, या फिर जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस थे वो नोट डाउन किए हुए थे, तो वही एक दिन पहले पढ़कर जाते थे, लाइक लाइक एमसीक्यूज़ पढ़े तो वही पढ़ा था।
ठीक है, तो इन्होंने क्या किया था कि नोट्स को शॉर्ट किया था किसी ना किसी तरीके से, सेल्फ नोट्स, चार्ट नोट्स, जो से मान लीजिए आप क्लास लेते हैं तो आप खुद भी चार्ट्स में कन्वर्ट कर सकते हैं नोट्स को, जो क्लास में ड्यूरिंग टीचिंग टीचर्स खुद भी बनाते हैं वो भी आप ले सकते हैं, और इसके अलावा आप खुद के नोट्स को खुद की तरफ से भी शॉर्ट कर सकते हैं। तो आपने फाउंडेशन भी दिया था या ग्रेजुएशन के बाद आए?
नहीं, ग्रेजुएशन के बाद था मेरा।
तो ग्रेजुएशन के बाद था, तो आपको क्या लगता है कि ग्रेजुएशन के बाद एंट्री लेने से कहीं ना कहीं आपको हेल्प मिली और आप रैंक की तरफ जा पाए?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं, लाइक अगर ग्रेजुएशन से पहले करती तो ज़्यादा बेटर था, क्योंकि अगर फाउंडेशन क्लियर जल्दी हो जाता और मेरा जो थ्री इयर्स है वो बच जाता।
ठीक है, ठीक है, तो टाइम सेविंग कहीं ना कहीं आपकी हो जाती अगर आप उसमें करते तो।
यस।
अब इसमें पलक, एक सवाल मेरा आपसे ये भी है कि अब आपका जो CMA क्वालिफाइड हो गया, अब आप कैंपस की तैयारी कर रहे हैं, तो अब आपके फ्यूचर गोल्स क्या हैं? क्या आप CMA बनने के बाद अब आपकी क्या एक्सपेक्टेशंस
तो अभी तो कैंपस में लाइक मुझे लगता है कि मुझे पीएसयू चूज़ करनी है, और उसके बाद कैंपस में तो क्योंकि पीएसयूज़ आएंगी तो आईओसीएल और एनबीसीसी वो ही मैंने प्रेफर की है अभी तो।
हैं? ओके,
अब तो जैसा कि पलक आप कैंपस के लिए तो स्पेशली यहाँ भी आ गए हैं, ऑफलाइन आप कर रहे हैं कैंपस प्लेसमेंट की प्रिपरेशन, तो जो बैचेज आप ले रहे हैं तो उसमें क्या लगता है आपको, क्या इम्प्रूवमेंट आपके अंदर दिख रहा है आपको?
तो इसमें लाइक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग होती है और पार्टिसिपेशन होती है एंड इंटरेक्शन हो पाती है सबसे।
जी जी बिल्कुल। तो अभी देखिए पलक खुद ऐसे बैकग्राउंड से रही है, जैसे इनका आज के टाइम पे क्या है कि ये लिखते हैं, पढ़ते टाइम ये एक अच्छे स्टूडेंट रहे थे, रहे स्टूडेंट्स पढ़ने में ये बिल्कुल अच्छे थे, बढ़िया थे, अच्छे से इन्होंने मार्क्स भी लाए, टेस्ट भी दिए, रिवीजन भी करे और रैंक भी फाइनली इन्होंने स्कोर करी। बट आज के टाइम पर क्या होता है, ये सब करने के बाद, जैसे लास्ट टाइम पीयूष थे, ऑल इंडिया रैंक वन थे, उनके साथ में भी क्या प्रॉब्लम थी कि वो अच्छे से कम्युनिकेट नहीं कर पाते थे चीज़ों को। तो इसके लिए एक अच्छी कम्युनिकेशन स्किल्स, नॉलेज तो ऑब्वियसली आप में है ही अगर आप रैंक लेके आते हैं, बट आप लोग अगर जो देख रहे हैं अभी लोग, अगर आप साथ साथ अपनी कम्युनिकेशन को शार्पन करना चाहते हैं और अच्छा करना चाहते हैं तो करिए। और इसमें मैं साथ साथ में एक और बात ऐड ऑन करना चाहूँगा। हमने अभी रिसेंटली फाइनल के बैचेस में क्या किया है, क्योंकि ये अभी तक हमने पब्लिक नहीं करा है, हम ऐड करने वाले हैं फाइनल के साथ में ही कम्युनिकेशन स्किल्स का पार्ट। मतलब जो फाइनल में स्टूडेंट पढ़ रहा होगा तो उसकी एक क्लास हम लगा रहे हैं कम्युनिकेशन की, और एक क्लास जो कि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स, ये हार्श रियलिटी है कि डमी ट्रेनिंग करते हैं, क्योंकि अगर आपको अच्छे मार्क्स लाने हैं तो वो ट्रेनिंग या तो आप फिफ्टीन मंथ्स के लिए अलग हो जाओ, या दोनों साथ साथ करते हैं, या कुछ लोग डमी करते हैं। तो अगर मान लीजिए कोई स्टूडेंट बाय चांस डमी भी कर रहा है या फिर वो एक्चुअल में ट्रेनिंग भी कर रहा है, लेकिन हमने करिकुलर में ऐड कर दिया है साथ में एक्सेल और टैली की क्लासेस, मतलब वो उसके साथ ही सीख पाएगा, रिटर्न फाइलिंग और इनकम टैक्स, जीएसटी, वो सब भी इंक्लूज कर, इंक्लूज कर दिया गया है। इसके अलावा पलक, आप कोई ऐसी एज सच एडवाइस देना चाहेंगे स्टूडेंट्स को कि भाई अगर आपको रैंक लानी है या फर्स्ट अटेम्प्ट में पास होना है तो क्या सीरियसनेस का लेवल होना चाहिए? क्योंकि आज के टाइम पे जो स्टूडेंट्स में मैं देख रहा हूँ, चाहे वो ऑफलाइन स्टूडेंट हो, रिकॉर्डेड हो या ऑनलाइन लाइव वाले हो, एक रेगुलरिटी मेंटेन नहीं करते वो। मतलब आज क्लास लेंगे फिर वो रिकॉर्डेड बैकअप्स पर डिपेंड करते हैं कि वो बैकअप ले लेंगे। तो आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है इसके अंदर कि स्टूडेंट्स को क्या एडवाइस देना चाहोगे कि भाई इतना कर लो आपकी रैंक आ जाएगी या फर्स्ट अटेम्प्ट में पास हो जाओ?
जैसे हम इंटर क्लियर करते हैं तो उसके बाद फाइनल्स की तैयारी करते हैं, तो जब क्लासेस लेते हैं तो उसको साथ साथ कंप्लीट करनी पड़ेंगी और मिनिमम एटलीस्ट हमें सिक्स आवर्स देने पड़ेंगे। एंड जब एग्ज़ाम्स पास आ जाते हैं तो at least twelve to thirteen hours देंगे तो उसमें हो जाएगा, मीन्स प्रोडक्टिव आवर्स देने पड़ेंगे।
स्टूडेंट्स जब पलक पढ़ते हैं यहाँ पर तो बोलते हैं सर टाइम ही नहीं मिलता, मतलब क्या आपके लिए कोई एक्स्ट्रा टाइम था या आपको भी वही ट्वेंटी फोर आवर्स मिलते थे और आप कैसे मैनेज करते थे उस टाइमिंग को?
जैसे मैंने सोचा हुआ था कि क्या क्या मतलब करना है एक दिन में, तो उसका शेड्यूल पहले से एक दिन पहले से रेडी कर लेती थी, तो उसके अकॉर्डिंग लाइक मैं तैयार कर लेती थी कि ऐसे ऐसे फर्स्ट मैंने क्या करना है और सेकंड मैंने क्या करना है, तो उसके अकॉर्डिंग किया था।
और आपकी जो एक होती है कि स्टूडेंट लाइफ में एक स्लीपिंग स्ट्रेटेजी भी होती है, मतलब कुछ लोग ऐसा होते हैं जो नाइट आउल की तरह होते हैं, रात को लेट तक पढ़ते हैं, कुछ मॉर्निंग में जल्दी उठ करके पढ़ते हैं। आप किस टाइप के स्टूडेंट थे?
मॉर्निंग है।
मॉर्निंग में आप जल्दी, तो कितने आवर्स की स्लीप साइकिल होता था आपका?
यस, मॉर्निंग ही मेरे प्रेफरेबल है। मेरा एग्ज़ाम के पास तो मेरा फाइव आवर्स का था, बट जो ड्यूरिंग the नॉर्मल क्लासेस के साथ seven to eight.
ठीक है, और नॉर्मल क्लासेस के साथ Seven to eight hours थे आपके जो स्लीप साइकिल में था।
एग्ज़ाम जब चल रहे थे तब तो to three two hours, मतलब जब एट डेज थे।
हम्म five hours, टू आवर्स ही जो एट डेज था उसमें टू आवर्स तो काफ़ी कम हो गया,
यस,
बहुत कम होता है।
थोड़ा सा उसको बढ़ाइए। हालांकि मैं ये वाली चीज़ एडविजिबल नहीं करूँगा।
ये एडवाइस नहीं।
टू आवर्स में ऐसा होता है माइंड के अंदर सब कुछ घूमता रहता है फिर कि क्या पढ़े क्या नहीं पढ़े। तो इसके लिए जैसा पलक ने स्ट्रेटेजी फॉलो करी थी, आप लोग शॉर्ट नोट्स बना करके रखिए अपने सब्जेक्ट के, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को मार्क करके रखिए और दिमाग पर बहुत एक्स्ट्रा प्रेशर ना लीजिए। जितने ज़्यादा टेस्ट देंगे आपके लिए उतना ईजी होता जाएगा ये सब कुछ। सर तो आई थिंक मैक्सिमम क्वेश्चंस के आंसर पलक ने दे दिए।
चलिए।
Many many congratulation to you again Palak, और बहुत बहुत बधाई हो आपको।
thank you.
होपफुली आप ऐसे ही आगे बढ़ते रहे आपकी लाइफ के अंदर। तो चलिए मिलते हैं ऐसे ही और टॉपर्स की स्ट्रेटेजी आने वाले वीडियोस में हम डालेंगे। Thank you very much.